नॉर्मल रेजिदेंस और नॉन रेजिदेंस इन दोनों के बीच में क्या रिफरेंस होता है इससे बहले कि समझ लोगी कोई व्यक्ति जो ना सिटीजन किसी और कंट्री का हो सकता है और नॉर्मल रेजिदेंस किसी और कंट्री के लिए हो सकता है एक्जाम्पल के तौर पर अगर कोई कर्यांच व्यक्ति है वो इंडिया का सिटीजन है लेकि नॉर्मल रेजिडेंस वो USA का भी हो सकता है कैसे हो सकता है अगर उसका एकनॉमिक इंटरस्ट उस कंट्री के साथ है दूसरा वो एक साल यह उससे जादा समय के लिए उस कंट्री क दूसरा वो एक साल यह उससे जादा समय के लिए उस कंट्री के अंदर रह रह रहा हो तो वो हो जाएगा नॉर्मल रेजिडेंस उस कंट्री के लिए नॉन रेजिडेंस कौन होगा जो एक साल से कम समय के लिए उस कंट्री में रह रह रहा हो साथ में उसका एकनॉमिक इंट